हेलो दोस्तों, आपका अपने YouTube channel study for success 4.0 में स्वागत है। मैं विकास आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं दोस्तों। और दोस्तों आज जो हमारा Group D का एग्ज़ाम हुआ है 1st Shift का, उसमें क्या-क्या क्वेश्चन किस-किस प्रकार से पूछे गए हैं और उनसे संबंधित कौन-कौन से सवाल बनने वाले हैं, आज इस वीडियो में हम बिल्कुल डिटेल से बात करने वाले हैं दोस्तों। और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, पहला सवाल हमारा किस प्रकार से पूछा गया था, विद्युत बल्ब का फिलामेंट किस धातु का बना होता है? तो दोस्तों जो हमारे विद्युत बल्ब होता है उसका जो फिलामेंट है वो बना होता है टंगस्टन धातु का। तो दोस्तों ये दो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये टंगस्टन धातु का क्यों बना होता है, क्योंकि इसका गलनांक सर्वाधिक होता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि फिलामेंट के धातु का गलनांक कितना होता है, तो दोस्तों आपको याद रख लेना है 3422 डिग्री सेंटीग्रेड इसका गलनांक होता है, यानी कि 3422 डिग्री सेंटीग्रेड पर यह पिघल जाएगा। चलिए दोस्तों अगला सवाल देखिए किस प्रकार से पूछा गया था, अम्लीय वर्षा का पीएच मान कितना होता है? तो दोस्तों जो हमारी अम्लीय वर्षा होती है उसका जो पीएच मान होता है वो 5.5 से कम होता है, आपको ध्यान में रख लेना है। चलिए अगला सवाल देखिए किस प्रकार से पूछा गया था, मानव शरीर में मैग्नीशियम किस में पाया जाता है? तो दोस्तों जो मानव शरीर में मैग्नीशियम है वो हड्डियों में पाया जाता है। और दोस्तों आपको ध्यान रख लेना है जो हमारी हड्डियां हैं, हड्डियों में हमारे जो है वो कैल्शियम और फास्फोरस भी पाया जाता है, आपको ध्यान में रखना है। और दोस्तों अगला सवाल देखिए किस प्रकार से पूछा गया था, हाई कोर्ट किस अनुच्छेद के तहत रिट जारी करता है? तो दोस्तों जो हमारा हाई कोर्ट है वो आर्टिकल 226 के तहत रिट जारी करता है। और यह कितने प्रकार की रिट जारी करता है, आपको ध्यान रखना है, यह 5 प्रकार की रिट जारी करता है दोस्तों। और दोस्तों सेम आपको ध्यान रखना है सुप्रीम कोर्ट के लिए। अगर आपसे पूछ लिया सुप्रीम कोर्ट किस आर्टिकल के तहत रिट जारी करता है, तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है आर्टिकल 32 के तहत रिट जारी करता है। और आर्टिकल 32 के अंतर्गत क्या है आपको याद रखना है, संवैधानिक उपचारों का उपचार है दोस्तों। क्या है? संवैधानिक उपचारों का उपचार आर्टिकल 32 के तहत बताया गया दोस्तों। और दोस्तों इस आर्टिकल 32 को, आर्टिकल 32 को ही डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने संविधान की आत्मा कहा है। क्या कहा है दोस्तों? संविधान की आत्मा कहा है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगला सवाल देखिए किस प्रकार से पूछा गया था, 2021-22 में सर्वाधिक कोयला उत्पादक राज्य कौन सा है? तो दोस्तों बात करें उत्पादक के हिसाब से, जो हमारा सर्वाधिक उत्पादक राज्य है वो है छत्तीसगढ़। और दोस्तों अगर आपसे पूछ लिया जाए सर्वाधिक भंडार की दृष्टि से जो है कौन सा राज्य है कोयले में, वो है आपका झारखंड दोस्तों, आपको याद रख लेना है। चलिए दोस्तों अगला सवाल देखिए किस प्रकार से पूछा गया था, 2011 की जनगणना के अनुसार बौद्ध धर्म के अनुयायी किस राज्य में सर्वाधिक हैं? तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है जो हमारे बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं वे सर्वाधिक सिक्किम में है, आपको एकदम से ध्यान रखना है दोस्तों। और दोस्तों अगर आपसे पूछ लिया जाए यूटीज़ में किस में है, तो आपको ध्यान रखना है लद्दाख में हमारे यूटीज़ में सबसे अधिक बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं। और आपको पता भी होगा लद्दाख कब बना था, लद्दाख बना था 2019 में दोस्तों। और इसमें जो है हमारी 40% जो है बौद्ध धर्म के निवासी निवास करते हैं। चलिए दोस्तों अगला सवाल देखिए किस प्रकार से पूछा गया था। ताप्ती नदी कहाँ से निकलती है? तो दोस्तों जो हमारी ताप्ती नदी है ये निकलती है मुल्ताई से, और मुल्ताई के भी बैतूल ज़िले से। कहाँ से निकलती है? बैतूल ज़िले से निकलती है, आपको ध्यान में रख लेना है दोस्तों। और दोस्तों ये जो मुल्ताई है ये सतपुड़ा की रेंज में है दोस्तों। किस रेंज में है? सतपुड़ा पर्वत की रेंज में है। चलिए दोस्तों अगला सवाल, गोवा की राजकीय भाषा क्या है? तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है गोवा की जो राजकीय भाषा है वह है कोंकणी। और अगर आपको कोंकणी से कुछ और याद आना चाहिए, वो याद आना चाहिए जो हमारी कोंकणी भाषा है, यह इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा आठवीं अनुसूची में जोड़ी गई है, आपको एकदम ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगला सवाल देखिए किस प्रकार से पूछा गया था। ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र क्या है? तो दोस्तों जो हमारा ग्लूकोज है उसका रासायनिक सूत्र है C six H twelve O six, आपको ध्यान में रखना है। चलिए दोस्तों अगला सवाल देखिए किस प्रकार से पूछा गया था। बेकिंग सोडा बनाने की रासायनिक विधि क्या है? तो दोस्तों जो हमारा बेकिंग सोडा है वो किस प्रकार से बनता है, देखिए जो हमारा बेकिंग सोडा है दोस्तों, जब हम N A two C O three की क्रिया जल की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड से करते हैं तो हमारा जो है वो बनता है सोडियम, सॉरी दोस्तों बेकिंग सोडा बनता है, यानी कि N A H C O three बनता है दोस्तों, आपको ध्यान में रखना है। चलिए दोस्तों अगला सवाल देखिए किस प्रकार से पूछा गया था। वनों को काटने से क्या प्रभाव पड़ेंगे? तो दोस्तों जो हमारे वन हैं इनको काटने से क्या-क्या प्रभाव पड़ते हैं। नंबर एक आपको ध्यान रखना है, इसमें जो है ग्लेशियर पिघलते हैं, ग्लेशियर पिघलते हैं किसको? वनों के काटने से, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग होती है। और दूसरा जो है क्या होता है, सी ओ टू का स्तर बढ़ता है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ती है। और दोस्तों तीसरा जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो है कि ये कि मृदा अपरदन सबसे अधिक होता है दोस्तों। और दोस्तों ये हमारे कुछ सवाल थे जो हमारे एग्जाम में पूछे गए हैं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो को लेकर कोई भी सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा दोस्तों, मैं आपकी कमेंट का वेट करूंगा। और मिलते हैं अब किसी और एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।